दोस्तों, रिसेंटली रसिया ने एक बहुत ही इंपॉर्टेंट ऑफर इंडिया के सामने रखा है, the Sukhoi 75 checkmate fighter jet का। जी हाँ दोस्तों, भारत के पास अभी के लिए सुखोई 30 एयरक्राफ्ट है। इस एयरक्राफ्ट को रसिया की ही एक कंपनी सुखोई, जो लगातार इसके अलग-अलग वेरिएंट बनाती रहती है, जिसके चलते इस कंपनी ने अभी कुछ ही दिन पहले सुखोई 35 बनाया था, जो कि सुखोई 30 से कुछ ज़्यादा ही एडवांस है। और इसी Sukhoi 35 को रसिया ने चाइना को भी बेचा है। जी हाँ दोस्तों, चाइना आज के समय में Sukhoi 35 फाइटर को ऑपरेट करता है, वही हम लोग सुखोई 30 को यूज करते हैं। मगर अब रसिया ने उसके बेस्ट फ्रेंड इंडिया को एक मेगा ऑफर देने का प्लान बना लिया है। आने वाले समय में रसिया इंडिया से कहेगा कि चलिए हम लोग मिलकर Sukhoi 75 बनाते हैं। इसी Sukhoi 75 को रसिया Checkmate कहता है, क्योंकि रसिया के हिसाब से ये दुनिया का एकमात्र ऐसा फाइटर जेट है जो दुनिया के किसी भी अन्य fifth generation fighter jet को Checkmate कर सकता है। और दोस्तों, बताया जा रहा है कि ये एयरक्राफ्ट राफेल जैसे एयरक्राफ्ट से कहीं ज़्यादा एडवांस लेवल का है, बट अभी के लिए अंडर डेवलपमेंट फेज में चल रहा है। दोस्तों, जब कोई इतना बड़ा जियोपॉलिटिकल मूव होता है तो ऐसे समय में डेट का काफ़ी ज़्यादा महत्व होता है। जैसा हमने अभी देखा ही था कि USA ने आईसीईटी मीटिंग के अंदर कहा था कि वो भारत के साथ मिलकर फाइटर जेट का इंजन बनाने के लिए तैयार है। तो जल्द ही made in India fighter jet engine आप लोग को देखने को मिल सकता है, जो कि जनरल इलेक्ट्रिक टेक्नोलॉजी पर बेस्ड होगा। और इंडिया के लिए ये एक गेम चेंजर साबित हो सकता है, क्योंकि जनरल इलेक्ट्रिक के जो इंजन हैं वो भारत पहले ही उसके तेजस एयरक्राफ्ट यानी एलसीए तेजस में यूज करता आ रहा है। अभी तक हम लोग इसको USA से इंपोर्ट करते थे, लेकिन अब ये इंजन मेड इन इंडिया होने वाले हैं। और USA इसके पीछे दो रीजन बताता है। पहला रीजन ये है ताकि इंडिया चाइना को काउंटर कर पाए, और दूसरा रीजन ये है ताकि इंडिया की डिपेंडेंसी रसिया पर कम हो सके। अब ये तो हमने कर ली USA के प्लान की बात, लेकिन अब हम करेंगे रसिया के प्लान की बात। भारत और रसिया के बीच जो पहले डील हुई थी वो हुई थी Sukhoi57 को लेकर के, और ये एक ज्वाइंट पार्टनरशिप ऑफर था रसिया के तरफ से इंडिया के लिए, जिसे हमने ज्वाइन भी किया था, लेकिन अंत में हमें इसे पुल आउट करना पड़ा। अब आप लोग कहोगे कि भारत ने इस ऑफर से पुल आउट क्यों कर लिया? तो देखो दोस्तों, रसिया ट्रांसफर ऑफ टेक्नोलॉजी करना ही नहीं चाहता था। वो नहीं चाहता था कि fifth generation fighter jet बनाने की जो टेक्नोलॉजी है वो इंडिया को किसी प्रकार से मिल पाए। रसिया सोचता था कि इंडिया को USA इतना ज़्यादा हेल्प करने वाला है नहीं, तो वो अपने शर्तों के हिसाब से इंडिया को Sukhoi57 एयरक्राफ्ट भेज सकता है। इसके चलते इंडियन एयरफोर्स बहुत ज़्यादा अनसेटिस्फाई हो गई रसिया से, जिस वजह से इंडियन गवर्नमेंट को बिलियंस ऑफ डॉलर खर्च करने के बाद भी इस पार्टनरशिप से पुल आउट करना पड़ा। अब देखो दोस्तों, रसिया Sukhoi 75 बनाने के लिए इंडिया को ऑफर तो कर रहा है, लेकिन अब आप कहोगे कि Sukhoi57 और Sukhoi75 में अंतर क्या है? तो देखिए, Sukhoi 75 साइज में Sukhoi57 से काफ़ी ज़्यादा बड़ा है। वहीं Sukhoi57 एक मल्टी रोल Fighter Jet है, जैसे कि एक राफेल। इसमें आपको बॉम्बिंग करनी है या फाइटिंग करनी है या कुछ भी काम करने हैं जो मल्टी रोल Fighter Jet करते हैं, तो ये सब कर सकता है। एक प्रकार से ये एक ऑलराउंडर की तरह बिहेव करता है। लेकिन चाइनीज थ्रेट के चलते भारत को भी कुछ स्पेशल करने की ज़रूरत है। अब जो रसिया Sukhoi 75 एयरक्राफ्ट बना रहा है, ये काफ़ी ज़्यादा लाइट वेट है और रसिया इसको Checkmate इसीलिए कहता है क्योंकि ये दुनिया का डेडलीस्ट एयरक्राफ्ट होने वाला है। Fifth generation light combat aircraft Sukhoi 75 को रसिया ने बॉम्बिंग के अलावा किसी भी जगह अटैक करने के लिए भी बनाया है। रसिया के हिसाब से ये अब तक का बेस्ट स्टेल्थ एयरक्राफ्ट होगा जिसको कोई भी रडार आसानी से डिटेक्ट नहीं कर पाएगा। तो हो सकता है रसिया के इस ऑफर को इंडिया एक्सेप्ट कर ले, क्योंकि ऑलरेडी हम लोग रसिया के साथ मिलकर ब्रह्मोस मिसाइल का निर्माण कर रहे हैं। अब देखने वाली बात ये होगी कि इंडिया रसिया के ऊपर सैंक्शंस की वजह से इसको ज्वाइन करेगा या नहीं। तो this is very interesting to see कि USA का जो पुश है वो चाहता है कि इंडिया का एक मिलिट्री अल्टरनेटिव बने और इंडिया रसिया से दूर होता चला जाए और उससे मिलिट्री इक्विपमेंट परचेज ना करे। तो देखने वाली बात ये होगी कि क्या USA सक्सेस हो पाता है या मिशन Sukhoi 75 एक ऐसा मिशन उभर कर आता है जिससे रसिया और इंडिया के मिलिट्री रिलेशन और ज़्यादा मजबूत हो जाएंगे। तो आप लोग देखना आने वाले पाँच से सात महीने में Sukhoi 75 बहुत ही ज़्यादा न्यूज़ में देखने को मिलेगा। अगर इससे रिलेटेड कोई और डेवलपमेंट सामने आती है तो उस पर मैं एक डेडिकेटेड वीडियो आप सबके लिए ज़रूर लेकर के आऊँगा। दोस्तों, अगर आप लोग को ये वीडियो पसंद आ रहा है तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।